आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि ऐसे इंसान की जिन्होंने हमको हंसना सिखाया। हमारा बचपन इनकी वजह से सुनहरा हो गया, हम बहुत एंजॉय किए। ये कौन है? इन्होंने Tom and Jerry को जन्म दिया। ये हैं टॉम, ये हैं जेरी भाई साहब। दोनों लड़ते रहते थे, आपको पता ही है, लेकिन दोनों में बहुत ज्यादा प्यार था। और वो प्यार डेवलप किसने किया? वो इस इंसान ने किया। अब दोस्तों इनका नाम है gene deitch, जिनका देहांत हो गया। पंचानवे साल के थे। हमारी तरफ से इनको एक ट्रिब्यूट। मैंने भी Tom and Jerry बहुत ज्यादा देखा है, इनफैक्ट बहुत ज्यादा cartoons देखे हैं, cartoons आज भी देखता हूं। शायद ही ऐसा दुनिया में कोई होगा जिसने Tom and Jerry का नाम ना सुना हो। हर किसी ने एंजॉय किया। ना सिर्फ Tom and Jerry, इन्होंने Popeye को भी बनाया। Popeye द सेलर मैन आपको याद ही होगा, जिसने हमको पालक खाना सिखाया। हम Popeye से रिलेट कर सकते हैं क्योंकि काफी हद तक हमारी लाइफ भी वैसी ही है। तो ये gene deitch ने, या gene deitch हम कह सकते हैं, इन्होंने डेवलप किया। अमेरिकन थे, अमेरिक, अमेरिकन कार्टूनिस्ट, और सीरीज इन्होंने डायरेक्ट की Tom and Jerry, और इनका अभी 16 अप्रैल को देहांत हुआ। अब जब इनका देहांत हुआ तो पूरी दुनिया शोक में, बॉलीवुड स्टार्स, हॉलीवुड स्टार्स, हर किसी ने इन पे, इनकी मौत पे शोक जताया। लेकिन कमाल का इनका जीवन रहा है, तो हम इनकी शॉर्ट बायोग्राफी देखेंगे। तो आज हम डी gene deitch की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है दोस्तों, फेलियर टू ट्रायम्फ, ये एक मोटिवेशन बुक है। आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए दोस्तों। अभी ये एंड्रॉइड पे चलेगा, लेकिन दो महीने बाद आईओएस पे भी अवेलेबल हो जाएगा। आप लोग बोलते रहते हैं सर बैटल सीरीज कब लेके आओगे? मैंने अपनी बैटल सीरीज यहाँ पे पूरी की है, सिर्फ भारत की ही नहीं बल्कि दुनिया की बैटल सीरीज की है यहाँ पे मैंने। तो important empires, history of Kashmir, बहुत सारे मेरे माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल हैं। साथ ही साथ ही साथ दो और कोर्सेज दोस्तों, यूपीएससी के हमने स्मार्ट कोर्सेज बनाए हैं। Gaurav sir, Prashant sir, Mahipal sir और कुछ आईएएस आईपीएस का भी कंट्रीब्यूशन है। आप इसको ईएमआई पे भी अवेल कर सकते हैं और ईपीएफओ का भी कोर्स लॉन्च हो गया है, तो आप इसकी जानकारी StudyIQ ऐप पे ले सकते हैं। अब मैं ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो दोस्तों अगर हम इनकी बात करें तो इनका जन्म 8 अगस्त 1924 को हुआ शिकागो में। अमेरिकन है ये, अमेरिका में जन्म है ये, और शिकागो में इनका जन्म हुआ। अब इनके पिताजी सेल्समैन थे, बहुत ज्यादा पैसा नहीं था इनके पास, एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। उन्नीस सौ उनतीस में ये हॉलीवुड आ गए। जी हाँ, ये लॉस एंजलिस आ गए और यहां पे ही इन्होंने आ, मतलब अपना स्कूल और अपना इनिशियल जो कॉलेज ईयर्स है यहीं पे ही इन्होंने पूरे किए। फिर 1942 में ये ग्रेजुएट ग्रेजुएट हुए। भैया जब ग्रेजुएट होंगे तो आपको नौकरी चाहिए, लेकिन अभी तक एनिमेशन का दूर दूर तक इनसे कोई वास्ता नहीं है, ठीक है। इधर उधर इन्होंने काम किया, थोड़ा बीमार भी पड़े, लेकिन 1955 में इन्होंने यूनाइटेड प्रोडक्शन ऑफ अमेरिका के लिए काम करना शुरू किया। अब दोस्तों एनिमेशन के लिए उस समय कुछ ज्यादा था नहीं। मैंने वॉल्ट डिज्नी की बायोग्राफी कवर की है। वॉल्ट डिज्नी एक और बहुत ही बड़े विजनरी, वो तो कमाल थे, गजब के एंटरप्रेन्योर, उनकी बायोग्राफी देखिएगा। मैंने बताया है कि उनकी लाइफ जर्नी कैसी रही है। उन्होंने कार्टूनों में जान डाल दी। उन्होंने एनिमेटेड, देखिए एनिमेशन तो बहुत पहले से था लेकिन उसमें आवाज नहीं आती थी, ठीक है। उन्होंने वॉइस ओवर करना शुरू कर दिया, ठीक है। जो कैरेक्टर थे उनको इधर से उधर मूव करना शुरू कर दिया, मोशन पिक्चर ले आए वो। तो अब एनिमेशन में भी एक प्रोस्पेक्ट दिख रहा था यहां पे, तो लोगों ने एनिमेशन में अपना करियर शुरू कर दिया। अब gene deitch भी उनमें से एक थे। इन्होंने यूनाइटेड प्रोडक्शंस ऑफ अमेरिका को ज्वाइन किया, लेकिन शुरू में एज एन अप्रेंटिस काम किया। इनको अप्रेंटिसशिप मिली, एनिमेशन स्टूडियो था, और बाद में ये टेरी टून्स के क्रिएटिव डायरेक्टर बन गए। अब टेरी टून्स की बात करें तो 1929 से लेकर 1972 तक ये जो टेरी टून्स है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि प्रोड्यूस करता था ये ज्यादातर एनिमेटेड शोज। यहां पे gene deitch ने बहुत जबरदस्त काम किया और यहां पे बहुत सारे नए नए कैरेक्टर्स लेके आए, ये नए नए कार्टून कैरेक्टर्स, जिसमें से एक सिडनी एलिफेंट था, टॉम दी टेरिफिक था, क्लिंट कॉबलर था, न्यूडनिक, बहुत सारे कैरेक्टर्स का जन्म हुआ। लेकिन फिर हम देखते हैं कि डिफरेंस हो गए। अब जो प्रोडक्शन हाउस इस तरीके के होते हैं, देखिए एक ना एक टाइम पे आपकी महत्वाकांक्षाएं आपके ऑर्गेनाइजेशन से क्लैश करेंगी, ये तो बिल्कुल पक्की बात है। आप करना कुछ और चाहेंगे, आप अपने हिसाब से काम करेंगे, आपकी ऑर्गेनाइजेशन चाहेगी आप अपने हिसाब से काम करिए। अब अभी हम बहुत सारी मतलब एक तरीके से रेवोल्यूशन हम देख रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में अब जो काम होता है वो बेसिकली लोगों के लिए किया जाता है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले काम पैसा कमाने के लिए किया जाता था। तो ये प्रोडक्शन स्टूडियोज भी चाहते थे कि जितना हो सके पैसा हम अंदर लें, लेकिन gene deitch ऐसा नहीं चाहते थे। तो इनको इसी वजह से डिफरेंस हुए और इनको निकाल दिया, टेरी टून से इनको निकाल दिया। इन्होंने हार नहीं मानी, सीख तो वैसे भी सब चुके थे ये, तो इन्होंने अपनी ही कंपनी बना ली। बिल्कुल, जब इनको टेरी टून से निकाला गया तो न्यूयॉर्क में इन्होंने अपना ही स्टूडियो बना लिया gene deitch एसोसिएट्स के नाम से। और शुरू में ये टीवी कमर्शियल्स को प्रोड्यूस करते थे, जो एडवर्टीजमेंट आते हैं ना उसको प्रोड्यूस करते थे। अब उसके बाद ये चले गए प्राग, चेकोस्लोवाकिया में 1959, ठीक है। अब चेकोस्लोवाकिया में एक अमेरिकन चेकोस्लोवाकिया में, बाप रे बाप, वो भी 1959। हालांकि इन्होंने अपनी कंपनी का पूरा बेस चेकोस्लोवाकिया में प्राग में शिफ्ट कर लिया था। प्राग बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है, आपने अक्सर देखा होगा मूवीज की शूटिंग जो है वो प्राग में होती है, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत शहर है। लेकिन यहां पे सिर्फ 10 दिन के लिए गए थे।
Gene Deitch खाली दस दिन के लिए गए थे, ऐसे देखने ही गए थे, रेकी करने गए थे, बट यहाँ पे इनकी मुलाकात हो गई डेंका से, जो कि इनकी फ्यूचर वाइफ बनी। ये इतनी खूबसूरत थी और ये भी एनिमेशन में काम करती थी, ये भी एनिमेटर थी। तो दोनों की मुलाकात ऐसी हुई कि डीन Gene Deitch जो है वो यहीं पे ही सेटल हो गए। दस दिन के लिए गए थे लेकिन सेटल फिर परमानेंट सेटल यहीं पे हो गए, ताउम्र ये वो यहीं पे ही रहे, ठीक है। और इनकी वाइफ बड़ी ही खूबसूरत थी, बहुत ही लवेबल, तो दोनों ने शादी भी कर ली और अपनी पूरी कंपनी को यहीं पे ही शिफ्ट कर दिया और यहां से इन्होंने काम को आगे बढ़ाया, ठीक है। अब हम देखते हैं कि munro, जिसके लिए इनको एकेडमी अवार्ड मिला था, आपको बता दूं कि munro को एकेडमी अवार्ड मिला था, ये 1960 में प्रीमियर हुआ था, ठीक है। फिर 1961 में ब्रेकफास्ट एट टिफैनी को प्रीमियर किया, मतलब इसको डायरेक्ट किया था। munro जो कैरेक्टर है, छोटा लड़का होता है, बड़ा ही रिबेलियस होता है, ठीक है, और उसको अमेरिकन आर्मी ड्राफ्ट कर लेती है और वो हमेशा बताता रहता है कि मेरी उम्र चार साल की, और लोग उसको चढ़ाते कि नहीं। तो munro बहुत ही प्यारी सी छोटी सी स्टोरी, शॉर्ट स्टोरी, जिसको लोगों ने, दर्शकों ने बहुत प्यार दिया, जिसको एकेडमी अवार्ड मिला। बहुत सारी मूवीज दोस्तों, नुडनिक हो गई, सिडनी एलिफेंट हो गया, बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज बनाई हैं दोस्तों, एनिमेटेड स्टोरीज हैं, याद रखिएगा ये सब एनिमेटेड हैं, कार्टून में ही काम किया। लेकिन अभी तो इनका असली वक्त, अच्छा वक्त तो अब आना था जब इन्होंने Tom and Jerry को बना दिया, Popeye को बना दिया। 1960 से लेकर 63 तक इन्होंने Popeye कार्टून को डायरेक्ट किया, Popeye इन्होंने ही क्रिएट किया, ठीक है। और उसके बाद एमजीएम के साथ मिलके तेरह new Tom and Jerry short stories बनाई इन्होंने, तेरह एपिसोड Tom and Jerry के। अब Tom and Jerry दोस्तों जब इन्होंने बनाया तो पूरी दुनिया में धमाल मच गया, क्योंकि ऐसा कभी इन्होंने देखा ही नहीं। Tom and Jerry इतना ज्यादा लवेबल कैरेक्टर है, ठीक है। मेरे तो फेवरेट टॉम है, आपके कौन है बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए आपको टॉम ज्यादा पसंद है कि जेरी ज्यादा पसंद है। मुझे टॉम बहुत अच्छा लगता था। इन दोनों की शैतानियां, टॉम हमेशा जेरी के पीछे पड़ा रहता है और जेरी जो है वो टॉम के मंसूबों को कभी कामयाब नहीं होने देता, क्योंकि भैया ये चूहे बिल्ली की लड़ाई आपको पता ही है, लेकिन इस लड़ाई में इतना मजा आता था कि हम लोग बहुत हंसते थे, पेट पकड़ के हंसते थे हम लोग, ये आपको याद ही होगा। अभी भी आप Tom and Jerry देखते ही होंगे, अब तो फेसबुक पे काफी Tom and Jerry के एपिसोड भी वायरल हो जाते हैं। बाद में भी इनफैक्ट अभी भी Tom and Jerry को टेलीकास्ट किया जाता है, नए फॉर्मेट में टेलीकास्ट किया जाता है, एनिमेशन भी थोड़ा सा इंप्रूव हुआ, लेकिन वो बात नहीं रही। ओरिजिनल सीरीज में जो बात होती है, आप उसको कितना भी रिन्यू करके रिलीज करते रहें, रीमेक बनाते रहें, लेकिन ओरिजिनल ओरिजिनल होता है, है ना। तो Tom and Jerry जो है ये बहुत ही लवेबल कैरेक्टर था। इसमें एक डॉगी भी होता है, ठीक है, याद है ना, उसका नाम मैं भूल गया हूं। वैसे Tom and Jerry में पचास से ज्यादा कैरेक्टर्स हैं, बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं दोस्तों। तो Tom and Jerry में एक वो डॉगी नहीं होता, बड़ा सा होता है, ठीक है, और उसका जो बेटा होता है डॉगी का, वो जेरी का बहुत अच्छा दोस्त होता है। तो जब भी जेरी को प्रॉब्लम होती है वो उन्हीं के पास चला जाता है और वो फिर टॉम को सबक सिखाता है। इस तरीके के एक एपिसोड था, मैं उसका नाम भूल गया हूँ, उस कैरेक्टर का मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही प्यारा कार्टून जिससे हम सबने रिलेट किया और हम सब बहुत ज्यादा हंसे, ठीक है।
तो ये Tom and Jerry को इन्होंने डायरेक्ट किया और उसके बाद दुनिया ने इनको हाथों हाथ लिया। एक और बहुत ही जबरदस्त कैरेक्टर Popeye. अब Popeye को तो हर कोई जानता होगा, Popeye the sailor man, Popeye की गर्लफ्रेंड और Popeye का जो दुश्मन ब्रूटस, याद है कि नहीं, हमेशा Popeye की गर्लफ्रेंड के पीछे पड़ा रहता था। अब होता क्या था कि जब भी ब्रूटस Popeye को परेशान करता था और Popeye को ताकत की जरूरत होती थी, Popeye खाता था पालक, याद है, पालक खाता, जैसे ही पालक खाता था जबरदस्त ताकत आ जाती थी। वो बैकग्राउंड म्यूजिक बजता था, याद है, और उसके बाद पालक खा के इतनी ज्यादा ताकत आ जाती थी, ब्रूटस तो छोड़िए जो भी आता था उसको मारता था Popeye, है ना। तो Popeye the sailor man एक बहुत ही प्यारा, अभी भी कार्टून आता है, लेकिन दोस्तों कार्टून नेटवर्क पे वो बात नहीं रही। पहले कार्टून नेटवर्क पे क्या जबरदस्त कार्टून आते थे, डेक्स्टर आता था, Johnny Bravo, Ed Edd n Eddy, Ed Edd n Eddy तो एपिक था, है ना, उससे बेहतरीन कार्टून तो मैंने, मेरा पर्सनल बहुत ज्यादा favourite Dragon Ball Z, Pokemon, पहले बहुत जबरदस्त, अ, cartoons आते थे। इधर बैटमैन आता था, सुपरमैन आता था। अब कार्टून नेटवर्क में वो बात नहीं रही, अब कार्टून नेटवर्क की क्वालिटी बहुत ज्यादा गिर गई। और रामायण आता था, याद है कि नहीं, हर दिवाली में एनिमेटेड जो रामायण है वो तो हर किसी ने देखी होगी, उसके भजन बहुत ही ज्यादा, अ, बहुत ही मतलब सुनने में अच्छे लगते थे, जो थे, जो भजन थे रामायण के, जो एनिमेटेड रामायण थी जो जापान ने भारत को गिफ्ट की थी, है ना, तो हमेशा दिवाली में प्रीमियर की जाती थी, बहुत ही बढ़िया था पहले कार्टून नेटवर्क। तो Popeye का भी कैरेक्टर gene Deitch ने बनाया, ठीक है। तो ये दोनों कैरेक्टर बहुत ज्यादा फेमस थे। साथ ही साथ इन्होंने Alice of Wonderland in Paris ये भी डायरेक्ट की, ठीक है। और उसके बाद और भी कैरेक्टर्स बनाए, एक इन्होंने टेरिबल टेसी नाम का कैरेक्टर बनाया, 1969 से लेकर 2008 तक ये वहीं पे ही रहे, ठीक है। और बहुत सारे इन्होंने एडाप्टेशंस भी किए। अब दोस्तों ये रहते थे चेकोस्लोवाकिया में। अब आपको पता ही है कि जो चेकोस्लोवाकिया की बात करें तो वहां पे पूरा कम्युनिज्म है, है ना। 1949 में चेकोस्लोवाकिया में कम्युनिज्म आ गया था। 1989 में वेलवेट रेवोल्यूशन हुआ था, जब यहाँ पे लोग परेशान हो गए थे, इतने दिनों से वन पार्टी रूल था और लोगों का मूड खराब हुआ, लोग सड़क पे आ गए और उन्होंने बोला हमको डेमोक्रेसी चाहिए। फिर 1990 में पहली बार वहां पे इलेक्शन हुए, 1989 से लेकर 1991 तक। खैर ये जो दो साल थे ये सब कुछ सोवियत से शुरू हुआ था, सोवियत से शुरू हुआ और ये हर जगह फैल गया। जर्मन वॉल गिर गई और इधर छोटी छोटी कंट्रीज ने आजादी ले ली, ठीक है। तो ये चेकोस्लोवाकिया मतलब ये चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया जो है, पहले चलो चेकोस्लोवाकिया एक था ना, लेकिन 1989 में चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया अलग हो गए, समझ रहे हैं। तो ये खैर हुआ, तो ये वहीं तक, वहीं पे ही थे, काफी वक्त तक वहीं पे थे और वहीं से ही अपना काम करते थे, ठीक है। और अभी इन्होंने कुछ ही दिन पहले कोरोना जो एपिडेमिक फैला हुआ, तो पैंडेमिक हो गया है, ठीक है, कोरोना पे इन्होंने बाकायदा पोस्ट भी किया था कि कोरोना बहुत ही खतरनाक तरीके से फैल रहा है, ठीक है।
अब इनकी जो डेथ है वो 16 अप्रैल 2020 में हुई, मतलब अभी, ठीक है। ये जो लेक्चर है, आई एम रियली सॉरी, मैं काफी लेट इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं, मैं ये 21 अप्रैल को कर रहा हूं, ठीक है। तो इनकी जो डेथ है वो 16 अप्रैल को ही, पंचानवे साल के थे, उम्र तो हो ही गई थी, ठीक है। अब भाई जाहिर सी बात है जब 70 साल से आप ऊपर जाएंगे हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लगती है, लेकिन फिर भी 95 इयर्स के थे, ठीक है, और काफी वक्त तक ये जिए। तो 2020 में हम देखते हैं कि अभी 16 अप्रैल 2020 में इनकी मृत्यु, और जब इनकी मृत्यु की खबर आई तो हॉलीवुड, बॉलीवुड, बॉलीवुड की तरफ से विकी कौशल हो गए, डेजी शाह, हर किसी ने ट्वीट किया, ठीक है, कि ये हमारा जो बचपन था ये इन्होंने बनाया, और हमारे चेहरे पे जब हम छोटे थे तो हमारे चेहरे पे हंसी आ जाती थी जब भी हम Tom and Jerry को देखते थे, तो उसके लिए शुक्रिया। तो हर किसी ने ट्वीट किया, ठीक है। 2004 में इनको विंसर मैके अवार्ड भी मिला था, life long contribution to animation. ये जब तक जिंदा रहे तब तक एनिमेशन ही करते रहे, ये डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स को जन्म देते रहे। अब जैसा कि मैंने बताया कि इनकी जो पत्नी थी डेंका, वो अभी भी जिंदा है, और इनके 3 बच्चे हैं फ्रॉम हिज फर्स्ट मैरिज, ठीक है ना। और सब के सब कार्टूनिस्ट हैं, सब के सब कार्टूनिस्ट हैं। जाहिर सी बात है भाई, फैमिली बिजनेस है तो ये तो हो गई। तो ये ट्रिब्यूट था, आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. May his soul rest in peace. Thank you so much.